नमस्कार, गुड आफ्टरनून आप सभी को। मैं अंकित सोलंकी आप सभी का स्वागत करता हूं फ्यूचर प्लस के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज आप मुझे इस प्लेटफॉर्म पर भूगोल की क्लासेस के साथ में देख रहे हैं और आगे हम जो बात करने जा रहे हैं वो भी सारी चर्चा जो होगी वो हमारी भूगोल से संबंधित ही होगी। तो आज जैसा कि आप इस प्लेटफॉर्म पर आए हैं, हमसे रूबरू हुए हैं, तो आज हम बात कर रहे हैं भूगोल के संबंध में एक टॉपिक, एक जो कि नए सब्जेक्ट के साथ में शुरुआत करेंगे और उस भूगोल सब्जेक्ट के अंतर्गत जिस टॉपिक की हम लोग आज शुरुआत करने जा रहे हैं उस टॉपिक का नाम है भौतिक प्रदेश। ठीक है, तो सबसे पहले हम जब स्टार्टिंग करते हैं भौतिक प्रदेशों के बारे में, यानी कि सबसे पहले बात करेंगे हम राजस्थान के भौतिक प्रदेश। राजस्थान के भौतिक प्रदेशों की अगर हम बात करें तो आप मुझे सिर्फ एक शब्द का अर्थ जो है कि वो बताएं, या आपको पता होना चाहिए कि राजस्थान के भौतिक प्रदेश, ये वह यूनिट है जिसमें से बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आते हैं। दो प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं इसमें से, एक तो डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं और एक आता है इसमें कथन और कारण का, कि कौन सा कथन सत्य है, कौन सा कथन असत्य है। आप लोगों को मिसमैच करना होता है। कूट वाला क्वेश्चन भी आता है इसमें कि निम्न में से कौन कौन से कूट सत्य असत्य के साथ में नीचे बताएं कितने सही हैं कितने गलत हैं। तो अगर हम इस टॉपिक को बहुत अच्छे से अगर कंठस्थ करें या इसको एक बार बहुत अच्छे से समझ लें तो ये हमें आने वाले सारे टॉपिक्स के बारे में जो है कि बहुत हेल्पफुल रहेगा। जैसे भूगोल के अंदर प्रत्येक जो टॉपिक होता है वो दूसरे टॉपिक पर डिपेंडेंट होता है, यानी अगर आपने भौतिक प्रदेशों को अच्छे से पढ़ लिया तो आपकी मृदा भी साथ के साथ क्लियर हो जाती है। मृदा अगर आपने समझ ली तो नेक्स्ट आपका जो टॉपिक जलवायु को होगा तो उसको समझने में आपको किसी प्रकार की कोई कठिनाई नहीं आएगी। तो you should be know about the physical division and the supportive topics of geography. तो first will talk about the physical division, भौतिक प्रदेश, और इन भौतिक प्रदेशों के अंतर्गत मैं सबसे पहले बात करूंगा भौतिक के बारे में। भूगोल के जो सब्जेक्ट है, इस भूगोल सब्जेक्ट के अंदर किसी भी कोई भी टॉपिक ले लीजिए आप, उसके नाम में अपना एक अर्थ होता है। There is a personal and separate meaning of every word in भूगोल। यानी कि भूगोल के संदर्भ में अगर आप कोई भी टॉपिक देखेंगे, उसके जो, उसका जो टाइटल होगा उस टाइटल का एक पर्टिकुलर जो है एक अपना अलग अर्थ होता है, एक अलग मीनिंग होता है। तो मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ भौतिक, भौतिक से क्या तात्पर्य होता है। तो बच्चा भौतिक से मतलब ये है कि इस दुनिया की हर वह वस्तु जो आपको दिखाई दे, जो आपको दिख रही हो और उसे आप छूकर महसूस कर सकें, वह या उसका जो अस्तित्व है वह भौतिक कहलाता है, ठीक है। यानी भौतिक के लिए पहली जो कंडीशन है वो क्या होती है, दिखाई देनी चाहिए, और उसके बाद आप उसको क्या कर सकते हो, छू सको, टच कर सको। You should be touch that thing and that is the visible also. अगर वो विजिबल होगी, दिखाई देगी, और अगर आप उसे छू सकते हैं तो ही उसका अस्तित्व किसमें माना जाएगा, भौतिक में माना जाएगा। अब आप जो टॉपिक आज शुरू करने जा रहे हैं उस टॉपिक का टाइटल है राजस्थान के भौतिक प्रदेश, यानी कि राजस्थान में वे प्रदेश जो दिखाई दे सके और जिनको छू करके महसूस किया जा सके, ठीक है। आगे अगर हम बात करें राजस्थान के भौतिक प्रदेशों के अंतर्गत, तो आप देखेंगे यहाँ पर कि राजस्थान, जो नक्शा आपको ये दिखाई दे रहा है राजस्थान का, इस राजस्थान के नक्शे के अंतर्गत अगर हम बात करें, देखिए राजस्थान में अगर हम पश्चिम से पूरब की तरफ देखना शुरू करें तो हमें सबसे पहले क्या दिखाई देता है। यहाँ सबसे पहले हमने जो देखा वो है मरुस्थल। पहले नंबर पे आपने क्या देखा, मरुस्थल। क्या मरुस्थल को देखा जा सकता है? बिल्कुल दिखाई दिया, इसीलिए हमने यहाँ लिखा है मरुस्थल। और मरुस्थल को हम छूकर महसूस कर सकते हैं। हम कई बार अपनी वैकेशंस पे मरुस्थलीय क्षेत्रों में घूमने के लिए जाते हैं। जैसलमेर देख लीजिए आप, बाड़मेर को ले लीजिए, है ना। जोधपुर में एक जगह है जिसका नाम है ओसिया, वहाँ पर भी हम लोग जाते हैं। तो ये सारा डेजर्ट एरिया है और यहाँ पर जाते हैं तो हम मरुस्थल को फील करते हैं। मोस्ट ऑफ लोग न्यू ईयर सेलिब्रेशन के लिए भी जो है कि, अ, मरुस्थलों के अंदर विजिट करते हैं। तो सारी जगहों पर जो है कि मरुस्थलीय भाग जो है हमारा, वहाँ पर हम लोग इसी चीज़ को देखते हैं कि मरुस्थल को कैसे महसूस किया जा सके और मरुस्थलीय क्षेत्र जो है वहाँ पर हमें किस प्रकार से चीज़ें दिखाई देती है, वहाँ की वनस्पति है, वहाँ की मिट्टियाँ हैं और भी सारी जो चीज़ें उनको हम लोग देखते हैं। तो बेटा मरुस्थल हमें दिखाई देता है, इसलिए हमने मरुस्थलीय भाग को नंबर एक पे लिया जो हमारा भौतिक प्रदेशों के अंतर्गत आएगा। नंबर दो की अगर मैं बात करूं तो यहाँ बीच में आपको एक, अ, रेंज के रूप में दिखाई देती है जो हमारे बेसिकली किस फॉर्मेशन में है, रॉक्स या फिर रॉकी है, या फिर हम लोग इसको कह सकते हैं माउंटेन्स फॉर्मेशन के अंदर है, पर्वत है, चट-, चट्टानी क्षेत्र है पूरा। तो ये पर्वतीय क्षेत्र है, तो पर्वतों में भी हम घूमने जाते हैं। माउंट आबू है जैसे हमारे राजस्थान का क्षेत्र। इसके आगे की तरफ अगर हम चलें तो यहाँ पर हम लोगों को दिखाई देते हैं मैदान। मैदानी जो क्षेत्र है हमारा, जैसे जयपुर है, करौली है, सवाई माधोपुर है, भरतपुर है, दौसा है, अलवर है, ये सारा क्षेत्र हमारा कैसा है, मैदानी है, ठीक है। मैदानों के बाद में ये वाला जो हमारा क्षेत्र है वो हमारा क्षेत्र आ जाता है पठारी। पठारी बेसिकली पर्वतीय क्षेत्र ही होता है, लेकिन पर्वत और पठारों के बीच में बेसिक जो फर्क आता है वो फर्क आपका आता है यहाँ पर कि इसकी हाइट अधिक होती है और इसके जो पॉइंट्स होते हैं यानी कि इसके जो शिखर होते हैं वो पेनाइकल होते हैं, यानी कि ऊपर से तीखे होते हैं, जबकि पठारी जो क्षेत्र होता है उस पठारी क्षेत्र का टोटल हंड्रेड परसेंट जो एरिया होता है वो ऊपर से स्लोप्ड में होता है, ज़्यादा ऊंचाई नहीं होती है, तीक्ष्ण नहीं होते हैं शिखर उनके, और सिर्फ कैसे होते हैं, स्लोप यानी कि, अ, अंडाकार होता है ऊपर से, तो वो पठार कहलाता है। तो राजस्थान के संदर्भ में जब आप राजस्थान के नक्शे को पश्चिम से पूरब की तरफ विजिट करते हैं या पश्चिम से दक्षिण पूरब की तरफ विजिट करते हैं तो सबसे पहले आपको दिखाई देता है मरुस्थल, मरुस्थल के बाद दिखाई देता है पर्वत, पर्वतों के बाद आपको दिखाई देता है मैदान, और मैदानों के बाद आपने देखा पठार, ठीक है।
ये सारी चीजें आपको दिखाई देती है। अब देखिए मरुस्थलीय जो क्षेत्र है, इस मरुस्थलीय क्षेत्र को हम क्या नाम देते हैं, तो राजस्थान के संदर्भ में हम इसको कहते हैं पश्चिमी रेतीला मरुस्थलीय प्रदेश। नंबर एक पे आपने क्या लिखा यहाँ पर, पश्चिमी रेतीला मरुस्थलीय प्रदेश। नंबर दो जो है वो है आपका पर्वत। इस पर्वतीय श्रृंखला को हम क्या नाम देते हैं, अरावली, अरावली। लेकिन देखिए यहाँ आपने एक चीज नोट की होगी कि राजस्थान के भौतिक प्रदेशों के अंतर्गत दिशाओं का एक अपना अलग महत्व है। सभी के साथ में डायरेक्शंस लगाने होंगे आपको, यानी कि रेतीला पश्चिम मरुस्थलीय प्रदेश है तो उसके साथ में हमने आगे लिखा है पश्चिमी, तो उसी प्रकार अरावली है तो अरावली के आगे आपको लिखना होगा मध्यवर्ती, मध्यवर्ती अरावली पर्वतीय प्रदेश, मध्यवर्ती अरावली पर्वतीय प्रदेश। दूसरे मैदानों की अगर मैं बात करूं तो इस मैदानी क्षेत्र को हम लोग क्या नाम देते हैं, इसे हम लोग नाम देंगे उत्तर पूर्वी, नॉर्थ ईस्ट प्लेन्स, उत्तर पूर्वी मैदानी प्रदेश। और लास्ट वन आपका आ जाता है पठारी क्षेत्र। पठारी क्षेत्र को हम लोग नाम देंगे दक्षिण पूर्वी, दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश, दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश। ठीक है, तो there is a four types of physical division having Rajasthan. One, the first one is the east, the first one is the पश्चिमी रेतीला मरुस्थलीय प्रदेश, western sandy desert region. Second one हो जाएगा आपका central Aravalli region, third one हो जाएगा आपका north east plains area, and the last one हो जाएगा आपका साउथ ईस्ट प्लेट्यू। ये चार भौतिक प्रदेश जो हैं वो राजस्थान अपने में समेटे हुए हैं और राजस्थान के अंदर ये चार प्रकार के भौतिक प्रदेश मिलते हैं, जिनका वर्गीकरण जो आप देख रहे हो, ये चार वर्गीकरण जो हैं ये डॉक्टर हरिमोहन सक्सेना और ICAR Indian agriculture research centre के द्वारा दिया गया था। वही वर्गीकरण हम लोग आज पढ़ रहे हैं यहाँ पर। ठीक है, वैसे तो राजस्थान को सर्वप्रथम जो है कि भौतिक प्रदेशों में बांटने का प्रयास जो है वो वीसी मिश्रा जी के द्वारा किया गया था, उसके बाद में मिस्टर ए के सेन ने किया था, उसके बाद में जो है कि, अ, मिस्टर सिंह ने किया था, और लास्ट में जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर और सबसे ज़्यादा मान्यता प्राप्त है, जिसको हमने भौतिक संरचनाओं, वर्षा, तापमान के आधार पर बांटा है, वो हम आज पढ़ रहे हैं, जिसके अंतर्गत हमने राजस्थान को चार भौतिक प्रदेशों में बांटा है। ठीक है, आगे देखिए, अब ये जो चार भौतिक प्रदेश हैं, इस चार भौतिक प्रदेश से रिलेटेड कुछ बेसिक फैक्ट्स आपसे पूछे जा सकते हैं। Basic facts in the sense कि जैसे राजस्थान की अगर हम बात करें तो राजस्थान का जो कुल क्षेत्रफल है, कुल क्षेत्रफल, कुल क्षेत्रफल का मतलब हो जाता है the total area of Rajasthan. You all know about the area of Rajasthan, it's around three lakh forty two thousand two hundred and thirty nine point seven four square kilometre.
तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस पॉइंट सात चार वर्ग किलोमीटर ये राजस्थान का कुल क्षेत्रफल हो जाता है। And even you should be know about the position of the Rajasthan in the India, यानी Rajasthan having a first position of area in India. Rajasthan Bharat का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है। फर्स्ट ऑफ नवंबर 2000 के बाद से, 1 नवंबर 2000 से पहले एमपी हुआ करता था, एमपी से छत्तीसगढ़ का विभाजन होता है, छत्तीसगढ़ उससे अलग होता है, उसके बाद राजस्थान जो कि सेकंड पोजीशन पे हुआ करता था वो फर्स्ट पोजीशन पे आ जाता है। तो Rajasthan having a first position in area in India, Bharat के अंदर राजस्थान जो है वह नंबर एक पे आता है, किसमें? क्षेत्रफल की दृष्टि से। क्षेत्रफल कितना होता है राजस्थान का? Three lakh forty two thousand two hundred thirty nine point seventy four square kilometre. ये टोटल आपका क्या हो जाता है यहाँ पर स्क्वायर किलोमीटर में राजस्थान का क्षेत्रफल हो जाता है। अब ये जो क्षेत्रफल है, ये क्षेत्रफल राजस्थान के लिए 100% के बराबर है, क्योंकि राजस्थान के पास इस क्षेत्रफल के अतिरिक्त और कोई भी भूभाग दूसरी जगह पर नहीं है। तो जब ये 100% हो जाता था, इसी 100% को तो हमने चार भौतिक प्रदेशों में बांटा है, और चार भौतिक प्रदेश कौन से होते हैं हमारे? यही पश्चिमी रेतीला प्रदेश, अरावली, मैदान और पठार। अब सवाल हमारा यहां पर यह बनेगा कि राजस्थान के कुल क्षेत्रफल यानी तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस पॉइंट सात चार वर्ग किलोमीटर के कितने प्रतिशत भाग पर, के कितने प्रतिशत भाग पर आपको मरुस्थलीय प्रसार या विस्तार मिलता है? ठीक है, बहुत अच्छा सवाल है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि कुल जो राजस्थान का क्षेत्रफल है उसके इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत भूभाग पर आपको किसका विस्तार मिलेगा? मरुस्थल का विस्तार मिलता है। अगर मैं आगे अरावली पर्वतीय क्षेत्र की बात करूं तो अरावली जो रीजन है हमारा, इस अरावली पर्वतीय जो विस्तार है अरावली का राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर मिलता है? यह आपको मिलता है बेटा 9% भाग पर, 9% एरिया। वहीं अगर मैदान है तो मैदान जो है वो कुल क्षेत्रफल के तेईस, ट्वेंटी थ्री परसेंट भाग पर मिलते हैं, 23% भाग पर मैदानों का विस्तार मिलता है। और अगर हम पठारों की बात करें तो बच्चे पठारों का जो विस्तार है वो मिलता है 6.89%, यानी राउंड अप अगर मैं लिखना चाहूं इसको तो मैं लिखता हूं यहां पर 7%। कितना प्रतिशत? 7% भाग पर मिलता है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं कि राजस्थान का क्षेत्रफल जो कि three lakh forty two thousand two hundred thirty nine point seventy four square kilometre है, जो हमारे लिए 100% के इक्वल है। 100% जो है हमारा, उस 100% के 61.11% भाग पर हमें किसका विस्तार मिलेगा? मरुस्थल का विस्तार मिलता है। आफ्टर मरुस्थल हमारे पास अरावली का विस्तार है पूरब की तरफ। अरावली कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के 9% भाग पर फैली हुई है। मैदान कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के 23% भाग पर फैले हुए हैं और पठार जो है वह कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के 6.89 या फिर 7% भूभाग पर फैले हुए हैं। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट था पहला क्षेत्रफल के आधार पर। यहीं अगर मैं बात करूं, यदि बात करें पॉपुलेशन के आधार पर, तो राजस्थान की जो जनसंख्या है, राजस्थान की जो जनसंख्या है आज वर्तमान में वो जनसंख्या six eight five four eight four three seven, ये राजस्थान की कुल पॉपुलेशन है। और इस पॉपुलेशन का हमारे पास आधार वर्ष जो है वो आधार वर्ष कौन सा है, 2011 है। 2011 जो है वह हमारा आधार वर्ष है और इस आधार वर्ष के अकॉर्डिंग राजस्थान की जो पॉपुलेशन है वो कितनी है, six eight five four eight four three seven, छह करोड़ पिचासी लाख अड़तालीस हजार चार सौ सैंतीस, थर्टी सेवन। अब ये जो पॉपुलेशन है ये राजस्थान के संदर्भ में 100% होती है और इस 100% पॉपुलेशन जो है इसको भी हमने कितने पोर्शंस में डिवाइड कर रखा है, चार। हमने डिवाइड नहीं कर रखा है, ये पॉपुलेशन राजस्थान के इन्हीं चार भौतिक प्रदेशों में निवास करती है। अब कुल पॉपुलेशन का कितना प्रतिशत मरुस्थल में निवास करता है, तो आपको पता होना चाहिए कि कुल जनसंख्या का 40% जो है वो हमारे इस मरुस्थलीय बेल्ट में निवास करता है। 10% जनसंख्या निवास करती है पर्वतों में और उसके बाद में उनतालीस, थर्टी नाइन परसेंट पॉपुलेशन जो है वह निवास करती है मैदानों में और 11% जो जनसंख्या है ये 11% की जनसंख्या निवास करती है बेटा आपके कहां पर, पठारी क्षेत्र में। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये चीजें याद होनी चाहिए। एक बहुत अच्छा सवाल आता है अवशेष से रिलेटेड, लेकिन अवशेष के साथ में एक शब्द की जानकारी और हमें होना आवश्यक है, दैट इज भाग या फिर पार्ट। अवशेष का मतलब होता है रेजिड्यूल्स, रेजिड्यूल्स एंड भाग का मतलब होता है पार्ट, जिसे हम लोग टुकड़ा भी कह देते हैं। ठीक है, मैं थोड़ा सा समझा देता हूं पहले दोनों शब्दों के अंदर फर्क। अवशेष और भाग। अवशेष और भाग बेसिकली दोनों में डिफरेंस ये होता है कि जो अवशेष होते हैं उनकी मूल संरचना नष्ट हो चुकी होती है और जो भाग होते हैं उसमें हो सकता है अगर दो भाग हुए हों तो दोनों को मिलाने के बाद आप उस मूल संरचना को देख सकते हैं, और अगर एक भाग नष्ट हो गया हो तो दूसरे वाले भाग से भी आप उसकी मूल संरचना का अंदाजा लगा सकते हैं। ठीक है, तो अवशेष का मतलब होता है जिसकी मूल संरचना नष्ट हो गई और उसके अवशेष रूप आपके सामने आज भी विद्यमान हो, यानी अवशेषों में मूल संरचना नहीं होगी, मूल संरचना नहीं होगी, लेकिन भाग जो होगा भाग के अंदर मूल संरचना विद्यमान होगी, मूल संरचना विद्यमान हो सकती है या होगी, दोनों बातें हैं, नहीं भी हो सकती है तो आधे भाग की मूल संरचना विद्यमान होगी। ठीक है, सवाल आपका यहां पर यह बनता है कि राजस्थान के संदर्भ में आपने यहां पर जो चार भौतिक प्रदेश पढ़े हैं, इन चारों भौतिक प्रदेशों के अंतर्गत, इन चारों भौतिक प्रदेशों के अंतर्गत आपने जो देखा यहां पर कि चार भौतिक प्रदेश हैं आपके, और इन चार भौतिक प्रदेशों में, अ, जो अवशेष है वो किस-किस के रूप में विद्यमान है ये, यानी कि आपसे क्वेश्चनिंग पूछी जा सकती है कि आपसे क्वेश्चनिंग ये होगी कि जो मरुस्थलीय प्रदेश है हमारा, पश्चिमी रेतीला मरुस्थलीय प्रदेश, ये मरुस्थलीय प्रदेश किसके अवशेष के रूप में आज वर्तमान में विद्यमान है? तो बेटा इसके लिए एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं आपको, देखिएगा कि स्टार्टिंग में जब हम बात करें, शुरुआत की बात करें यदि हम, तो यहां शुरुआत में देखें आप, तो सबसे पहले अपन देखते हैं हमारे पृथ्वी को। ये हमारा पृथ्वी का पोर्शन हो जाता है जो कि ग्लोब को, ग्लोब के द्वारा रिप्रेजेंट हो रहा है। और इस ग्लोब में आप देखेंगे यहाँ पर बीच में जो है कि ये हमारी पृथ्वी का टिल्ट पोर्शन हो जाता है, जो कितना हो जाता है, साढ़े तेईस डिग्री। अब आप इस पूरे ग्लोब पर अगर आप देखें तो आपको आज वर्तमान में सात तो बड़े महाद्वीप दिखाई देते हैं, सात बड़े महाद्वीप, और पांच आपको यहां क्या दिखाई देते हैं, महासागर। लेकिन बेटा शुरुआती दौर में जब पृथ्वी में निर्माण की प्रक्रिया के अधीन थी, उस वक्त ये सात महाद्वीप जो थे वो सात महाद्वीप ना होकर के एक महाद्वीप था, पूरा एक ही पोर्शन हुआ करता था, और ये पांच महासागर भी क्या थे, एक ही थे। महाद्वीपीय भाग को हमने नाम दिया था पेंजिया और महासागरीय भाग को नाम दिया था पैंथालासा। इनका संरचना या स्ट्रक्चर कैसे हुआ करता था देखिए, तो ये तो होता था हमारा पेंजिया, और पेंजिया के चारों तरफ जलीय भाग जो था वो हमारा होता था पैंथालासा। ठीक है, ये चारों तरफ जो है आपको किसके रूप में दिखता था, ये पूरा का पूरा जल है, ये जलीय भाग था बेटा। और जब धीरे धीरे कालांतर में जल के द्वारा इस पेंजिया वाले भाग को, इस पेंजिया वाले भाग का अपरदन होता है तो इसके दो टुकड़े हो जाते हैं और बीच वाला जो भाग होता है इसमें पूरा समुद्री क्षेत्र व्याप्त हो जाता है। इस तरीके से जब इसके दो टुकड़े होते हैं तो ऊपर वाला जो भाग है इसको हमने नाम दिया अंगारा लैंड, नीचे वाला जो भाग था इसको हमने नाम दिया गोंडवाना लैंड, और बीच में जो सागरीय क्षेत्र बना इसको हमने नाम दिया टेथिस सागर। ठीक है, तो ये हो जाता है अंगारा लैंड, ये टेथिस सागर और ये गोंडवाना लैंड। अब देखिए इसमें पूरे विश्व में व्याप्त जितना भी भूभाग है, धरातलीय भाग है, ओशियंस हैं, सभी के सभी या तो अंगारा लैंड के अवशेष हैं या टेथिस सागर के अवशेष हैं या गोंडवाना लैंड के अवशेष हैं, क्योंकि इन तीनों की ही मूल संरचना आज वर्तमान में जो है वो नष्ट हो चुकी है। मूल संरचना व्याप्त नहीं है, विद्यमान नहीं है। हमें जो प्राप्त होते हैं वो सभी के सभी क्या है, अवशेष रूप में विद्यमान है सारे। ठीक है, तो राजस्थान की अगर मैं बात करूं यहाँ पर, तो राजस्थान के संदर्भ में अगर मैं देखें, हम देखें मरुस्थलीय जो क्षेत्र है हमारा, ये मरुस्थलीय भाग जो है वह किसके अवशेष के रूप में विद्यमान है? तो ये जो मरुस्थलीय भाग है ये आज वर्तमान में टेथिस सागर के रूप में विद्यमान है, टेथिस सागर के अवशेष के रूप में विद्यमान है। और वही मैदान जो है, ये मैदान भी किसके अवशेष हैं? टेथिस सागर के ही अवशेष हैं, क्योंकि मरुस्थल और मैदान दोनों एक ही हैं, अलग-अलग नहीं हैं। यहाँ नदियों का विकास नहीं हो पाया, इसलिए मरुस्थल मरुस्थल ही रहा और इस क्षेत्र में नदियों का विकास हुआ, जिसकी वजह से मरुस्थलीय क्षेत्र जो है वो धीरे-धीरे कालांतर में परिवर्तित किसमें हो गया, परिवर्तित हो जाता है ये उपजाऊ मैदान में। तो मरुस्थल और मैदान हमारे दोनों किसके भाग हैं? टेथिस सागर के भाग हैं। और वहीं अगर मैं बात करूं पर्वत और पठारों की, तो पर्वत और पठार जो है वो हमारे किसके अवशेष हो जाते हैं? गोंडवाना लैंड के। गोंडवाना लैंड, ये गोंडवाना लैंड के अवशेष हो जाते हैं। तो ये बात थी अवशेषों से रिगार्डिंग, यानी कि मरुस्थलीय भाग और मैदानी, यानी उत्तर पूर्वी मैदानी क्षेत्र, ठीक है। यानी कि I can also say that they are desert area and the are north east plains are the residuals of Tethys ocean and another two physical division which is the central Aravalli and the southeast plateau area, the residuals of the Gondwana land. यानी कि ये दोनों गोंडवाना लैंड के और मरुस्थल और मैदान जो है वो किसके हो जाएंगे? टेथिस सागर के हो जाएंगे। तो बेटा ये इस तरीके से बेसिक कॉन्सेप्ट्स आप लोगों को याद होने चाहिए, तभी हमारे जो अच्छे बड़े से बड़े एग्जाम्स हैं वो हम लोग क्रैक कर पाएंगे। मैं उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा जो भूगोल आपको पढ़ाई गई है वो आपको समझ में आया होगा कि हम फ्यूचर प्लस क्लासेस में किस गुणवत्ता के साथ स्टडी करवा रहे हैं। सो, अ, मेरी आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि आप इसे देखें, आप आगे और भी देखें, एक दो वीडियोस देखें, आराम से आपको समझ में आ जाएगा कि हमारे पढ़ाने का पैटर्न, हमारे पढ़ाने का लेवल क्या रहता है, तो उस तरीके से आप अपने डिसीजन ले पाएंगे। और यदि आप सभी जैसे इच्छुक हैं, यदि आप यहाँ फ्यूचर प्लस में आने के लिए, तो आप सभी का स्वागत है। तो बेटा इसी के साथ आज मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.